Hello and welcome my dear friend, this is me Kumar Pankaj और cracknow special bpscmains practice program में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है, हम फ्री ऑफ कॉस्ट ये प्रोग्राम चला रहे हैं ताकि आपकी मदद कर पाएँ, और हर रोज़ दो कॉपियां या तीन कॉपियां हम चेक करते हैं। बट आज चूंकि मैं बिज़ी हूं और कल भी बिज़ी रहूंगा, तो इसलिए मैं आपके लिए दो कॉपियां आज चेक करूंगा, एक हिंदी और एक इंग्लिश, ताकि आपको समझ आ पाए। पर्सनली कॉपी चेक मैं नहीं कर पा रहा हूं, लेकिन उन कॉपियों को मैं चेक करूंगा तो आप आंसर अपना डाल दीजिएगा। जैसे ही मुझे समय मिलेगा बीच बीच में मैं एक दो आंसर करके रिव्यू करूंगा सारे आंसर्स, ठीक है। तो अगर आप अब भी नहीं जुड़े हुए हो इस प्रोग्राम से जुड़ जाइए। क्वेश्चन कल दिया था, मौर्य कला और वास्तुकला की विशेषताओं और बौद्ध धर्म के साथ इसके संबंधों की चर्चा करें। यानी मौर्य कला और वास्तुकला की विशेषताओं को चर्चा करनी थी और बौद्ध धर्म के साथ इसके संबंधों की चर्चा करके इस आंसर को बताना था। बीपीएससी में प्रीवियसली ये पूछा गया है, रिपीटेडली पूछा जाता है क्वेश्चन। तो पहले हिंदी की कॉपी देख लेते हैं, फिर इंग्लिश की कॉपी देखेंगे। तो इन्होंने कहा कला किसी काल के मानवीय कल्पना और संस्कृति के मूर्त रूप को प्रदर्शित करता है। गलत लिखा है, मूर्त सही से लिखना सीखिए। तो कला जो है मूर्त रूप को प्रदर्शित करता है। भारतीय इतिहास में कला परंपरा का विकास सिंधु घाटी सभ्यता से ही प्रारंभ हुआ, परंतु स्थायी एवं निरंतर कला परंपरा का विकास मौर्य काल से ही माना जाता है। मौर्य कला का विकास चौथी से दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में हुआ। पहले जहां मिट्टी और लकड़ी का प्रयोग कलात्मक रचनाओं में होता था, वहीं मौर्य काल में पाषाणों का प्रयोग होने लगा, जिसने कला को स्थायित्व प्रदान किया। अतः ये कलाकृतियां स्थायी रूप से आज भी मौजूद हैं। ओवरऑल इंट्रोडक्शन पार्ट ठीक है, अच्छा है, ठीक है। चलिए, मौर्य काल में स्थानीय एवं कुछ विदेशी प्रभाव से कला का जो स्वरूप विकसित हुआ उसे कला समीक्षकों द्वारा दो भागों में बांटा गया है। एक है राजकीय कला, एक है राजकीय कला और दूसरा है लोक कला। राजकीय कला में इन्होंने बताया राजकीय प्रश्रय में विकसित हुई और उदाहरण इसके राजप्रसाद, स्तंभ, स्तूप, गुहा विहार आदि हैं। इंग्लिश मीडियम वालों थोड़ा वेट करो, इससे अगला आंसर इंग्लिश का है और बहुत अच्छे आंसर आज मैंने दोनों को उठाया ताकि मेरे पास समय कम है तो आपको एक मॉडल आंसर जैसा ही मिल जाए, दोनों को मिला के एक मॉडल आंसर बन जाएगा, ये विश्वास है मेरा। लोक कला जो स्वतंत्र कलाकारों द्वारा विकसित हुआ, उदाहरण है मूर्तियां, मृदभांड, सिक्के आदि, ठीक है। मौर्य कला और वास्तुकला की विशेषताएं और उनका बौद्ध धर्म से संबंध क्या है, जो अगला है यानी इंट्रो पार्ट हो गया। अब मौर्य कला और वास्तुकला की विशेषताएं और उनका बौद्ध धर्म से संबंध वाला पार्ट शुरू हुआ यहाँ से। मौर्यकालीन स्थापत्य कला में चंद्रगुप्त मौर्य कालीन, कालीन ये गलत लिखा हुआ है, यहाँ पे सही है, तो ये ध्यान रखो थोड़ा सा है, ये एक आध मिस्टेक ठीक है बट फिर भी ध्यान रखो यहाँ पे हो रही है क्योंकि यहाँ समय लिखने के लिए पर्याप्त है, तो एग्जाम हॉल में ज़्यादा गलतियाँ हो सकती हैं। चंद्रगुप्त मौर्य कालीन राजप्रसाद, अशोककालीन स्तंभ, स्तूप और गुफा, दशरथकालीन गुहा विहार, ठीक है। राजप्रसाद क्या है? मौर्य काल में चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा निर्मित कुम्हरार यानी पटना स्थित राजप्रसाद राजकीय कला का उत्कृष्ट उदाहरण है।
ये बिहार से जुड़ गया, बहुत अच्छी बात है, जिसकी चर्चा मेगस्थनीज और एरियन ने भी की है। तो जो लाइनें आपको लगता है कि इंपॉर्टेंट है उनको अंडरलाइन करना सीखो, मैंने कई बार बता चुका हूँ ये बात। इसकी विशेषता थी कि इसका फर्श एवं छत लकड़ी का था, छत नहीं होता है ये, छत होता है, छत लिखा है, लकड़ी का था। और इसमें बलुआ पत्थर के 80 चमकदार पॉलिश, इस पॉलिश्ड, ये इंग्लिश वर्ड है, स्तंभों का प्रयोग किया गया था। यह 140 फीट लंबा और 120 फीट चौड़ा था। इसकी सुंदरता से प्रभावित होकर फाह्यान ने इसे देवों द्वारा निर्मित कहा। इसको अंडरलाइन भी कर देते तो और जबरदस्त हो जाता। स्तंभ में इन्होंने बताया अशोक कालीन, फिर गलत लिखा है, सबसे उत्कृष्ट स्थापत्य कला का उदाहरण स्तंभ है। अशोक ने इसका निर्माण मुख्यतः धम्म के प्रचार प्रसार के लिए करवाया और भारतीय उपमहाद्वीप के विभिन्न भागों में स्थायी स्थापित करवाया। इन स्तंभों की प्रमुख विशेषताएं इस प्रकार हैं। एकात्मक पत्थर से बना हुआ, यानी एकात्मक पत्थर से बना मतलब कोई पत्थर जोड़ के नहीं बनाया गया, एक ही पत्थर से बना हुआ है। चूनार एवं मथुरा के लाल बलुआ पत्थर से बना हुआ, चमकदार पॉलिश का प्रयोग। फिर इन्होंने ये यहाँ पे बनाया है, तो ये यहाँ पे इन्होंने दिखाया कि तना है, ये जो है क्या है, ये मेखला, उल्टा कमल की आकृति, या तो उल्टा कमल हो सकता है, बैल हो सकता है। फिर यहाँ पे कंठ है, चौकी दिखाई है और ये पशु की आकृति है। तो बिल्कुल ठीक है, आपने लिख दिया कि पशु की आकृति है, भले ही वो पशु जैसा ना भी दिखे, बट एग्जामिनर इतना मान लेता है कि इतना डिटेल में समय नहीं है आपके पास कि आप पूरा इसको बना पाओ। बनाया, ये अच्छी बात है। मौर्यकालीन स्तंभ की संरचनात्मक विशेषताओं में इन्होंने बताया सिंह जो है लौरिया नंदनगढ़, हाथी जो है संकीसा उत्तर प्रदेश, बैल जो है लौरिया अरेराज और रामपुरवा। स्तूप के बारे में बताया इन्होंने, स्तूप कला का निर्माण मौर्य काल से पहले से चला आ रहा था, पर इसे व्यवस्थित एवं संरचनात्मक स्वरूप मौर्य काल के दौरान ही प्राप्त हुआ। मौर्यकालीन स्तूप, ये कालीन आपको ना देखिए आप थोड़ा सा, स्तूप ईंट अथवा पत्थर के बने ठोस गुंबद होते थे जिसका निर्माण बौद्ध धर्म के अनुयायी स्मारक स्वरूप करते थे। बौद्ध ग्रंथों के अनुसार अशोक ने चौरासी हजार बौद्ध स्तूपों का निर्माण करवाया था। मौर्यकालीन स्तूपों में सांची, भरहुत, केसरिया आदि प्रमुख हैं। ये देखो ये गलत है, तोरण द्वार थोड़ा ऊंचा होता है, तो ये आप यहाँ थोड़ा देखिए, तोरण या द्वार जो है थोड़ा ऊंचा होता था, जो यहाँ पे रेलिंग होती थी उससे ये थोड़ा ऊंचा होता था। जो फिर आपने वेदिका बताया है यहाँ पे, ये थोड़ा आप देखिए कि आपने क्या प्रदक्षिणा पथ भी यही है, वेदिका भी यही है, मतलब ये आपने ये प्रदक्षिणा पथ यहाँ बताया है, तो तोरण द्वार के ऊपर प्रदक्षिणा पथ होता था, ये थोड़ा आप इसको देखिए। मेधी और चबूतरा है, ये गुंबद या अंड बोलते हैं, हर्मिका है ये जो ऊपर रहता है पवित्र स्थल, और छत्र है इसमें ये यष्टि है यानी दंड जो है और छत्र, यष्टि के ऊपर छत्र लगा रहता है। फिर इस पे तीन जो है ये न्याय धर्म और उसके प्रतीक होते हैं। ठीक है, कोई बात नहीं, उतना लिखने की जरूरत भी नहीं थी, बट ये जो है ये थोड़ा देखिए, ये सही नहीं लग रहा है आपका जो है स्तूपा।
तोरण द्वार इतना छोटा नहीं होता, थोड़ा बड़ा होता है वो। विहार, विहार क्या है? मुख्यतः भिक्षुओं के निवास केंद्र होते थे। मौर्य काल में पहाड़ों को काटकर गुफा विहारों का निर्माण कराया गया। गया के बराबर इस एवं नागार्जुनी पहाड़ी में गुफा विहार के प्रमाण मिलते हैं। इनका निर्माण मुख्यतः अशोक एवं उसके पौत्र दशरथ ने करवाया था। ये गुहा विहार वर्गाकार या आयताकार रूप में बने थे, जिसके दीवारों एवं छत नहीं होता है भाई, छत होता है, छत होता है, ठीक है, छत बोलते हैं ग्रामीण भाषा में, पर चमकदार पॉलिश की हुई रहती थी। सुदामा, कर्णचौपर, गोपी, विश्व झोपड़ी आदि इन गुहा विहारों के उदाहरण हैं। मौर्यकालीन मूर्तिकला स्तंभ के ऊपर स्वतंत्र रूप से विकसित। मौर्यकाल के दौरान मूर्तिकला के रूप में भी कला का अभूतपूर्व विकास हुआ। स्तंभ के ऊपर मूर्तिकला का विकास राजकीय संरक्षण में हुआ। इसमें मुख्यतः पशुओं की आकृति को प्रधानता दी गई है। सिंह, हाथी, बैल आदि प्रमुख थे। इसमें सबसे प्रसिद्ध सारनाथ स्तंभ से प्राप्त शेर की मूर्ति है, जिसे हमने अपने राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में अपनाया है। केंद्रीय संरक्षण के अतिरिक्त मौर्यकालीन में स्थानीय स्तर पर भी मूर्तिकला का अभूतपूर्व विकास हुआ। दीदारगंज पटना से प्राप्त चामर ग्रहणी मूर्ति, परखम गांव से प्राप्त यक्ष की मूर्ति तथा बेसनगर से प्राप्त यक्षिणी की मूर्ति मौर्यकालीन मूर्तिकला का अद्भुत उदाहरण है। इनको अंडरलाइन करो, क्योंकि ये आपका एक तो पैराग्राफ ऐसा है, ऊपर से फिर ना तो अंडरलाइन है ना आपने सिंगल कॉमा में बंद किया है, तो ये दिखेगा भी नहीं अगर पूरा नहीं पढ़ा एग्जामिनर ने तो। और ऐसी उम्मीद कम ही करो कि वो पूरा पढ़ेगा, पॉइंट पढ़ते हैं सिर्फ एग्जामिनर्स। टेराकोटा की वस्तुएं बुंदली बाग, पाटलिपुत्र, कुमरार, बसाड़ और बक्सर में पाई गई हैं। इसके अलावा गंगा घाटी के क्षेत्र से उत्तरी ब्लैक पॉलिश्ड वेयर भी मिले हैं, जो बारीक बलुआ जलोढ़ मिट्टी से बने चमकीले मौर्यकालीन बर्तन हैं। इसके अलावा मौर्यकालीन पंचमार्क सिक्के भी मिलते हैं। मौर्य शासक अशोक ने बौद्ध धर्म को श्रमण परंपरा के एक भाग के रूप में अपनाया और उनके शासनकाल के दौरान बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के क्रम में मौर्य मूर्तिकला स्थापत्य शैली का विकास हुआ। बुद्ध के जीवन की प्रमुख घटनाएं जैसे जन्म, त्याग, ज्ञान, पहला उपदेश और महापरिनिर्वाण, मृत्यु आदि को मौर्य कला के माध्यम से दर्शाया गया, जो इस प्रकार है। स्तंभ के बारे में इन्होंने बताया, स्तंभ के बारे में बताया। अशोक, हट जाओ गुरुजी। अशोक द्वारा इस निर्मित स्तंभों का मुख्य उद्देश्य पूरे साम्राज्य में बौद्ध विचारधारा और उनके आदेशों का प्रसार करना था। इसके लिए बौद्ध शिक्षाओं आदेशों को स्तंभों पर अंकित कर दिया जाता था। सारनाथ स्थित स्तंभ शिलालेख बुद्ध के पहले उपदेश की स्मृति में बनाया गया था। इसके अलावा बिहार में स्थित लौरिया नंदनगढ़, लौरिया अरेराज, रामपुरवा, रुम्मिनदेई स्तंभ शिलालेख, नेपाल आदि का संबंध भी बौद्ध धर्म से है। स्तूपाज में बुद्ध के अवशेषों को ढकने के लिए इनका निर्माण किया गया था, जैसे यूपी में स्थित पिपरा हवा स्तूप, मध्य प्रदेश का सांची स्तूप, वैशाली राजगृह पावा कुशीनगर के स्तूप आदि।
प्रारंभिक अवस्था में बुद्ध के प्रतीकों को माध्यम से दर्शाया गया, जो बुद्ध के जीवन की विभिन्न घटनाओं जैसे पैरों के निशान, कमल सिंहासन, चक्र, स्तूप आदि का प्रतिनिधित्व करते हैं। बाद में जातक कथाओं को स्तूपों की रेलिंग और तोरण द्वारों पर चित्रण किया गया। निष्कर्षतः हम कह सकते हैं कि मौर्यकालीन कला काफ़ी समृद्ध रहा है और बौद्ध धर्म से उनका अटूट संबंध रहा है। इस काल के दौरान विकसित कला आज भी कला प्रेमियों के लिए प्रेरणा काम करती है। ये जो है ना, इंट्रोडक्शन थोड़ा और बेहतर हो सकता था। इंट्रो में आप ऐड कर सकते थे कि ये जो है आज भी हम इनका जो है भारतीय निशान प्रतीक चिन्हों में इनका प्रयोग है। और अभी हाल फिलहाल में आपको पता होगा, करंट से जोड़ सकते थे कि जो संसद भवन के ऊपर जो है अभी इस प्रतीक का भी निर्माण कराया गया है, तो वो आ जाता तो और थोड़ा इंटरेस्टिंग हो जाता कि करंट से अपडेटेड हो आप। कॉन्क्लूजन पे काम किया जा सकता था। जो गलतियां आपने की हैं उनको ध्यान रखिए, अंडरलाइन करना शुरू कीजिए। बाकी ओवरऑल आंसर ठीक है, अच्छा है, ठीक है। और स्तूप बनाने की प्रैक्टिस कर लीजिए एक बार। चलिए अब इंग्लिश वाला देख, देख लेते हैं। Discuss the features of Mauryan art and architecture and its relationship with Buddhism, ठीक है। तो art is a form to express an imagination, feeling and state of mind. Mauryan art is an art which flourished during Mauryan period, which is known as era divide, ठीक है। In terms of art, as before 16th century, not much attention was paid to art. Mauryan art flourished during the time period of 321 BC to 187 BC. The Mauryan can be categorized, categorically divided into two parts. इन्होंने Mauryan art को फिर यहाँ डिवाइड किया, places, pillars, stupa and numismatics, जो कोर्ट आर्ट के पार्ट हैं। फिर पॉपुलर फोक आर्ट में इन्होंने बताया केव्स यानी गुफा, पॉटरी यानी बर्तन और स्कल्पचर्स जो स्थापत्य है, ठीक है। तो Mauryan art को फिर इन्होंने बताया कि डिवीजन ऑफ Mauryan art जो है on the basis of patronage और सपोर्ट बेस पे है ये, कि सपोर्ट बेस क्या रहा, ठीक है। फिर कोर्ट आर्ट के बारे में इन्होंने बताया these art were financed और गिवन पैट्रोनेज बाय रॉयल कोर्ट और ट्रेजरी। तो कोर्ट आर्ट, आर्ट जो है उनको जो है रॉयल सपोर्ट मिलता था। वहीं palaces was located at Kumhrar, Patna में जो है कुमरा, कुमरार की बात यहाँ पे हो रही है। वुडन की बात है कि चंद्रगुप्ता मौर्य के समय स्टोन की बात हो रही है, अशोका वो जो फर्स्ट थे who thinks in stone, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बात है और इन्होंने अच्छे से इसको लिखा है। The place which has been constructed by Mauryan kings were praised by historian as, तो इसके लिए कई सारे हिस्टोरियन ने जो कहा, जैसे मेगास्थनीज ने डिस्क्राइब किया the palace as one of the greatest creation of mankind. ये ऊपर वाले आंसर में मिसिंग्स हैं, तो ये मैंने कहा दोनों को मिला के आपको आंसर एक मॉडल निकल के आएगा। ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका जिक्र आपने इस आंसर में करना ही है। Chinese traveller Fahien called Mauryan palace as God gift, ठीक है। तो गॉड गिफ्टेड या भगवान की कृति या भगवान की देन कहा है फाह्यान ने। और creation of greatest creation of mankind यानी, आ, महानतम निर्माण, किसी व्यक्ति मा-, आ, मानवता के द्वारा महानतम निर्माण कहा गया किसके द्वारा, मेगास्थनीज के द्वारा। तो ये दो स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। फीचर्स पे आ जाते हैं, इनिशियली मेड फ्रॉम वुड, तो, आ, ये दो स्टोन जो है into stone at the time of Ashoka. So pillared hall, pillared hall जो है कुमरार में was must most striking feature of architecture of Mauryan times art. फिर इन्होंने बताया है पिलर्स को, तो पिलर्स के बारे में एक नंबर ऑफ पिलर्स जितने भी अशोका ने बनाए हैं उनके फीचर्स की इन्होंने बात की, ठीक है। तो और ये किस लिए था, तो स्प्रेड टू धम्मा पॉलिसी को स्प्रेड करने के लिए, उसका जो है प्रचार प्रसार करने के लिए धम्म की पॉलिसी का पिलर्स बनाए गए। ये बात ऊपर भी लिखी है। और दो टाइप के पिलर थे, स्टैंड अलोन और palaces pillars on the basis of location, ठीक है। फिर इनमें बताया है ये पिलर के बारे में, एग्जाम्पल ऑफ पिलर्स का इन्होंने कहा लौरिया नंदनगढ़ में जो वेस्ट चंपारण में है, लौरिया अरेराज वेस्ट चंपारण में, बेस जो है पिलर वैशाली वाला और रामपुरवा वेस्टर्न चंपारण वाला। तो ये बिहार से रिलेट किया है, बिहार के एग्जाम्पल दिए हैं, बहुत अच्छी बात है, लगता है कि आप बीपीएससी का एग्जाम जो है लिख रहे हो। फिर इन्होंने वही पिलर बना के दिखाया है, ये, अ, यहाँ पे मोनोलिथिक शाफ्ट जो है बेस की बात हो रही है, और base inverted lotus on bell shaped, तो ये वाली बात हो रही है कि ये उल्टा कमल की आकृति या बेल शेप। फिर ये एबेस्कस जो हमारे इसमें लिया भी गया है फ्लैग में, और एनिमल फिगर। तो कई बार अगर आप जल्दबाजी में हैं और ऐसा बना के लिख देंगे कि ये एनिमल फिगर है, तो जो टीचर है इसको कंसीडर करेगा, क्योंकि उसे पता है कि आपको बहुत लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम में अपना आंसर लिखना है, तो ज़रूरी नहीं है कि वहाँ आप आकृति ही बनाने लगो शेर की। तो अगर आप लिख देंगे, उसको वहाँ पे इंस्ट्रक्शन दे देंगे कि मैंने ये बनाया है, और एक बस गोल भी कर देंगे और लिख देंगे, तो वो मान लेगा, कंसीडर कर लेगा मास्टर, ठीक है। फीचर्स इन्होंने बताए तो वही the were usually made up of Chunar sandstone due to proximity to Vindhyan ranges, यहाँ पे विंध्यन रेंजेस थी इसलिए उसका प्रभाव है। Highly polished, polished reach zenith its climax during Mauryan times. तो ये, अ, इसका बताया है बेसिकली जो इसके, अ, ये सबको पता होगा इसके फीचर्स, इस पे मैं बात नहीं करूंगा, समय मेरे पास भी आज कम है, ठीक है। हाइट वाइट का बताया है कि 20 टू 50 फीट है और वेट जो है 50 टन है। स्तूपास जो है वर ए माउंट लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, on the relief of Buddha, जो रेलिक्स ऑफ बुद्धा है, उसी की बात की है। ये जो है इन्होंने यहाँ पे सही बनाया है स्तूपा, इन्होंने ये देखो तोरण द्वार जो है इन्होंने बड़ा दिखाया है और ये इतना बड़ा एटलीस्ट होना चाहिए। आप जो डायग्राम बना रहे हो सब चीज़ उसके रेशियो में एटलीस्ट हो। कोई ये नहीं कह रहा कि आप स्केल लगाओ, बट अगर आपने स्तूपा का ये अंड इतना बड़ा बनाया है और आपने ये तोरण द्वार इतना सा बना दिया ना, तो वो क्या है फिर मैच नहीं होता। तो थोड़ा बैलेंस्ड बने, ये ठीक दिख रहा है यहाँ पे, यही उम्मीद की जाती है, ठीक है। तो इन्होंने छत्र लिख दिया है, इनको तीन जो होते हैं बिल्कुल ठीक है। और ये अंड या इसको ये हर्मिका, फिर ऊपर ये प्रदक्षिणा पथ जो होता है, ठीक है, जो परिक्रमा करने के लिए वेदिका और रेली, ठीक है, स्तूपा इतना काफ़ी है, इतने में समझ आ जाता है मास्टर को। फीचर्स इन्होंने बताया, स्तूपा कंप्राइजेस ऑफ वेदिका, तोरणा, इन्होंने इसको एक्सप्लेन कर दिया और इसकी वजह से जो है आंसर थोड़ा लेंदी हो गया है। इसको इतना लिखने की जरूरत नहीं भी थी, आप थोड़ा-थोड़ा इनके बारे में बता देते तो काम चल जाता। तोरण क्या है, डोर गेट होता है, एंट्री गेट होता है तोरण, ये इंग्लिश वालों को शायद ना पता हो या पता भी होगा, तो इनको थोड़ा कम कर देते ना तो आपका आंसर एक बैलेंस, अ, उसमें आ जाता, बहुत लंबा हो गया है ये। न्यूमिस्मेटिक के बारे में इन्होंने बताया, वही पंच मार्क कॉइन जो है सिक्स सेंचुरी के यहाँ पे देखते हैं। फोक आर्ट के बारे में इन्होंने बता दिया है, ये आप पढ़ लीजिएगा, मैं ये आंसर तो आपका ग्रुप में पढ़ा ही है। केव्स के बारे में बताया, फिर फीचर्स बताए हैं इसके, स्कल्पचर्स में इन्होंने फिर इसको डिफाइन किया है और इसमें भी इन्होंने दिए हैं इनके जो है एग्जाम्पल, दीदारगंज की बात हो, चाहे यक्ष इमेज की बात हो, यक्षिणी की बात हो जो दीदारगंज वाली है, उनका एग्जाम्पल जो ऊपर है सेम यहाँ भी है। फीचर्स दिए हैं इसके, जो यक्ष is a male, a, figure है, वहीं यक्षिणी फीमेल है, फ्रंटल बॉडी is fully डेप्सिट, तो ये सब आप पढ़ लीजिएगा। Mauryan art is greatly influence by Buddhist, this can be understood by following points. तो स्तूपा ऑफ बाय अशोका, ये आप देख लीजिएगा, कैपिटल ऑफ ये देख लीजिएगा, धम्मा देख लीजिएगा। इसमें जो एक चीज़ मुझे दिखानी है वहाँ आ जाता हूँ सीधे कंक्लूजन पे, ठीक है। तो the striking features of Mauryan art not only influence Bihar as it originated in Bihar as its capital Pataliputra, but nation also. The relevance of art is still today as the lion capital is our national emblem, ठीक है, नेशनल एम्बलम की बात आ गई। The chakra of Abascus in our national flag and also the lion capital of Sanchi became a part of newly constructed parliament which was inaugurated recently. So the Mauryan Empire art which evolved decade ago will remain forever.
इनका कंक्लूजन करंट को भी लिंक कर रहा है और एक ओवरऑल इन्होंने बिहार के साथ जोड़ के फिर उसको राष्ट्र के साथ जोड़ दिया। बहुत अच्छी चीज़ है, लिंकिंग, इंटरलिंकिंग आना बहुत ज़रूरी है और इस वजह से इसका जो है ये वाला जो कंक्लूजन है बहुत बेहतर हो जाता है। कंक्लूजन हमेशा मैंने कई बार पहले भी वीडियो में कहा है कि इंटरलिंकिंग करना सीखिए, जहां चांसेस हो हिस्ट्री में वैसे ही करंट से जोड़ने के चांसेस बहुत कम होते हैं, लेकिन अगर एक परसेंट आपको चांस मिला है तो उसको मिस मत करिए, क्योंकि उससे आपको एक्स्ट्रा पॉइंट फाइव भी अगर मिल गया, मास्टर खुश हो गया कि चलो किसी ने अलग किया, क्योंकि इनमें संभावना कम है कि सब अलग करेंगे, लगभग सबका आंसर एक ही जैसा होगा, बट जिसने थोड़ा यूनिक कुछ कर दिया उसको अगर एक मार्क्स भी मिल गया एक्स्ट्रा तो ये काफ़ी, मैं कहता हूँ सौ लोगों से आप एक कदम आगे हो जाओगे सिर्फ एक या पॉइंट फाइव मार्क्स से, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। इन दोनों आंसर को मिला के आप एक मॉडल आंसर प्रिपेयर कर सकते हो, इससे कुछ छूटा नहीं है, ऑलमोस्ट इसमें सब कवर हो गया है। दोनों में जो गलतियां थी मैंने बता दी, इंग्लिश वाले में मैंने कमी बताई है, जो मयूरी का आंसर है इनका पहली बार चेक हुआ है कि इन्होंने जो है वर्ड लिमिट को क्रॉस किया है, बाकी चीज़ें ऑलमोस्ट सही हैं। और हिंदी वाले में जो है कॉन्क्लूजन और बेहतर हो सकता था और हिंदी में कुछ अशुद्धियां हैं, ये ना करें। तो दोनों आंसर ओवरऑल मिला के बहुत अच्छे हैं। आज के लिए मैं यहीं पे रोक देता हूं इसको, क्योंकि मेरे पास थोड़ा सा समय कम है, बाकी चलता रहेगा ये। आज का क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करिए, कल शायद हो सकता है कि मैं फिर से रिव्यू ना कर पाऊँ, बट वीडियो मैं दे दूंगा, चाहे सुबह दूं चाहे शाम को दूं, क्योंकि ये दो दिन मेरे व्यस्त हैं, आज और कल का। फिर इसके बाद ये समस्या नहीं होगी, फिर से मैं अवेलेबल रहूँगा आपके लिए, ठीक है। तो thank you so much for watching cracknow. अभी भी आप नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ। इसकी प्लेलिस्ट मैंने एक तैयार कर दी है मेंस प्रोग्राम की, ताकि आप प्लेलिस्ट से इसका फ़ायदा ले सको, ठीक है। सारे आंसर वहाँ अब तक जितने भी रिव्यू हुए हैं मिल जाएंगे, जितने भी मॉडल आंसर बनाए गए हैं मिल जाएंगे, स्ट्रेटेजी मिल जाएगी, आंसर राइटिंग की शुरुआत कैसे करें वो भी मैंने बता दिया है, ताकि आप अच्छे से इसका फ़ायदा ले पाएँ। सब्सक्राइब कर लो, दोस्तों को शेयर कर दो और भैया आप भी पढ़ते रहो, ठीक है। Thank you so much for watching Cracknow, have a good day, जय हिंद।